नमस्कार, आज के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले मुख्य समाचार। सेल के अध्यक्ष का कहना है, राउरकेला इस्पात संयंत्र ने अन्य सेल इकाइयों के लिए अनुकरणीय उदाहरण स्थापित किए हैं। और सेल राउरकेला इस्पात संयंत्र द्वारा प्रायोजित दीपिका इस्पात शिक्षा सदन के छह छात्रों को के आई I T Bhubaneswar में I T I के लिए लक्ष्य रखा गया। अब समाचार विस्तार से। 28 नवंबर को सेल के अध्यक्ष श्री अनिल कुमार चौधरी ने वर्चुअल मंच के माध्यम से आयोजित विचार विमर्श सत्र में RSP के लगभग 500 अधिकारियों को संबोधित करते हुए कहा, राउरकेला इस्पात संयंत्र सेल में ध्वज धारक बन गया है और अन्य इकाइयों के लिए अनुकरणीय उदाहरण स्थापित किए हैं। सेल के निदेशक वित्त श्री अमित सेन के साथ साथ सीईओ श्री दीपक चटराज, कार्यपालक निदेशक वर्क श्री पी के दास, कार्यपालक निदेशक परियोजना श्री पंकज कुमार और RSP के सभी मुख्य महाप्रबंधक गण इस विचार विमर्श सत्र में शामिल हुए। RSP के रिकॉर्ड ब्रेकिंग दौर और सीईओ और कार्यकारी निदेशकों के कुशाग्र नेतृत्व की प्रशंसा करते हुए अध्यक्ष ने कहा कि RSP के इस्पाती बेंचमार्क निर्धारित किए गए हैं, जिसे दूसरों द्वारा पार कर पाना मुश्किल है। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि हर कोई RSP का नाम बहुत गर्व के साथ ले रहा है। आमतौर पर कंपनी और विशेष रूप से मुझे RSP कर्मी समूह के सराहनीय उपलब्धियों पर गर्व है। हालांकि आत्मसंतोष की कोई गुंजाइश नहीं है। आपको कई और मील को पार करना होगा और हर संभव प्रयास करना होगा ताकि उत्पादन में सफलता वित्तीय लाभ के लिए अनुवादित हो। बाजार में प्रचलित सकारात्मक प्रवृत्ति के बारे में विस्तार से बताते हुए सेल प्रमुख ने कहा कि कर्मी समूह को प्रवृत्ति का अधिकतम लाभ लेने का लक्ष्य रखना है और प्राथमिकता वाले क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करके लाभ स्तर को बढ़ाना है। ब्लास्ट फर्नेस वन परियोजना के सफल समापन की सराहना करते हुए श्री चौधरी ने कहा कि इसे अन्य सभी लंबित अनुबंधों में दोहराया जाना चाहिए। श्री दीपक चटराज की प्रशंसा करते हुए अध्यक्ष महोदय ने कहा कि कर्मी समूह के साथ उनका निरंतर संवाद और संचार बनाए रखने से कर्मचारियों के मनोबल को काफ़ी बढ़ावा मिला है।
श्री चौधरी ने कंपनी के कर्मचारियों को स्वामित्व लेने और कंपनी के बारे में अच्छी बातों को बोलने का भी आह्वान किया। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि कंपनी के बारे में जितनी बेहतर धारणा होगी, उतनी ही ऊंची हमारी पूंजीकरण और शेयर मूल्य में बढ़ोतरी होगी। श्री अमित सेन ने अपने संबोधन में भौतिक और साथ ही RSP के वित्तीय प्रदर्शन की सराहना की और कहा कि इस्पात संयंत्र ने अपनी सराहनीय उपलब्धियों के साथ सेल इकाइयों के बीच एक विशेष स्थान अर्जित किया है। उन्होंने संगठन की छवि को बेहतर बनाने पर भी ध्यान केंद्रित किया, जो अंततः कंपनी के बाजार मूल्य को बढ़ाने में मदद करेगा। प्रशंसा और प्रोत्साहन के अपने शब्दों के लिए अध्यक्ष महोदय को धन्यवाद देते हुए श्री दीपक चटराज ने उन्हें विभिन्न प्लांट इकाइयों में की गई अभिन्न अभिनव पहलों के बारे में अवगत कराया, जिसमें उत्कृष्ट परिणाम प्राप्त हुए हैं। उन्होंने कहा, अनुकूलता, गुणवत्ता और लागत हमारे तीन प्रमुख एजेंडा हैं, जिन्हें हम सभी अपनी इकाइयों में शामिल करने के लिए प्रयास कर रहे हैं। RSP की सफलता का श्रेय सभी विभागों के अपने सहयोगियों के साथ साझा करते हुए श्री चट्टराज ने कहा कि चुनौतियों के प्रति कर्मचारियों की प्रतिक्रिया अद्भुत रही है और उच्च स्तर का उत्साह और भी अधिक उपलब्धियों की ओर जा रहा है। श्री पी के दास ने संयंत्र द्वारा उठाए गए तकनीकी हस्तक्षेपों पर बात की, जबकि श्री पंकज कुमार ने विभिन्न परियोजनाओं की प्रगति के बारे में जानकारी साझा की। इस अवसर पर आयोजित विचार विमर्श सत्र में अध्यक्ष ने विभिन्न प्लांट इकाइयों की वर्तमान स्थिति और भविष्य की योजनाओं के बारे में प्रतिभागियों के साथ चर्चा की। इस्पात शहर के हाशिए एवं कमजोर वर्गों के बच्चों के लिए Rourkela Steel Plant के निःशुल्क स्कूल दीपिका इस्पात शिक्षा सदन के छह छात्रों को SAIL Rourkela Steel Plant द्वारा KIIT Bhubaneswar में ITI पढ़ने के लिए प्रायोजित किया गया। 27 नवंबर को दीपिका इस्पात शिक्षा सदन स्कूल में एक विचार विमर्श और परामर्श सत्र आयोजित किया गया था, जिसे दीपिका महिला संगति द्वारा प्रतिबंधित किया जा रहा है। सत्र की अध्यक्षता डीएमएस की अध्यक्षा श्रीमती राका चटराज ने की। इस अवसर पर डीएमएस की उपाध्यक्षा डॉक्टर श्रीमती सुप्रभा मिश्र, श्रीमती सुमनलता और श्रीमती किरण सिन्हा, मुख्य महाप्रबंधक नगर प्रशासन एवं सीएसआर श्री अजय नायक, महाप्रबंधक प्रभारी सीएसआर श्री एम वी अप्पा राव, उप महाप्रबंधक सीएसआर सुश्री मुनमुन मित्रा, डीएमएस की सचिव सुश्री नमिता महापात्र, डीएमएस की शासी निकाय सदस्य प्रशासक डीआईएसएस श्री एस मिश्र, डीआईएसएस के हेडमास्टर श्री एस सामल और संस्थान के संबंधित शिक्षक थे। कार्यक्रम का आयोजन कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करते हुए किया गया था।
गणमान्यों ने छात्रों के साथ बातचीत की और उन्हें उनके शैक्षिक प्रयासों के लिए शुभकामनाएं दी। श्री अजय नायक ने योजना और प्रक्रिया के बारे में विस्तार से बताया। KIITS Bhubaneswar में ITI की पढ़ाई के लिए चुने गए छह छात्रों में अंकिता दास, निशा छत्रिया, पूजा रानी बेहुरिया, खीरपदरी सेंदरिया, नील माधव नायक और अमन सुना है। KIIT में छात्रों की आवासीय शिक्षा के लिए प्रति छात्र प्रतिवर्ष सत्तावन हजार रुपये की वित्तीय सहायता दी जाएगी। दीपिका इस्पात शिक्षा सदन कक्षा एक से दस तक में 600 से अधिक नामांकित छात्रों की संख्या है। इस विद्यालय में छात्रों को नियमित और सर्दियों की वर्दी से लेकर किताबें, स्कूल बैग और जूते के साथ साथ पौष्टिक दोपहर का भोजन तथा तकरीबन सभी शैक्षणिक सामग्री उपलब्ध कराई जाती है। छात्रों के पहले बैच ने वर्ष 2016 में इस स्कूल से board of secondary education Odisha द्वारा संचालित कक्षा 10 बोर्ड पास किए। अब तक RSP ने 11 DISS छात्रों को KIIT में व्यावसायिक अध्ययन करने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की है। आज के हिंदी समाचारों में इतना ही। नमस्कार।